तो आज हम डिसकस करेंगे इंग्लिस प्रैक्टिस स्रीज का क्वेशन क्लास 15 सब्सक्राइब के लिए इंपॉर्टेंट है यहां पर इंग्लिस का रूल है बहुत ज्याद इंपॉर्टेंट लेते हुए चलना और कोई भी डाउट है वो चीज आप कॉमेंट सेक्षन पूछन 101 ता question में करा चुका हूँ आपका class no.14 में class no.15 में डिसकस करेंगे question no.102c और first question आपका The daily commuters is waiting to the bus which is widely popularized in the country for its excellent services The daily commuters इसका subject देखो subject है इसका plural जब subject plural है तो वर भी तो plural अंचे तो यहां पर इस तो वैसी नहीं आएगा तो इसका मदब no implement section नहीं आएगा आपका पहले बाले में भी इस है तो यह भी नहीं आ सकता या तो B आएगा या D आएगा आपको पता है कि वेटिंग के साथ हम यूज करते हैं प्री पॉजिशन 4 का वेटिंग 4 यूज करते हैं ठीक है तो वेटिंग 4 के साब से option number D इस का right हो जाएगा 1-0-3 not only it was running all day at the wedding but also the band was late not only यह आपका है inversion rule inversion rule inversion rule यह कहता है कि आपका जब conjunction जब आपका hardly हो गया scarcely हो गया ठीक है not only हो गया इन से जब आपका sentence start होगा ना तो उसके बाद आपको verb यूज करना है और फिर आपका subject आना चाहिए वही चीज आपे not only आ चुका है तो यहाँ पर was पहले आएगा फिर it बाद में not only was it यहाँ पर right होना चाहिए तो यहाँ पर आप देखोगे option number किसमे third में यह चीज लिखा हो है ठीक है was it यहनि option number third में यह चीज लिखा हो है यहाँ पर does it नहीं आएगा second one is तो इसलिए नहीं आएगा क्योंकि आगे जाके past की बाद करा है was late first one is इसलिए नहीं आएगा क्योंकि it is यह present कई हो गया past की हो रही तो present है तो वैसी नहीं आएगा और d option आपका वैसी नहीं आएगा तो उसके बाद आपका web आएगा और फिर आपका subject आएगा यह inversion का rule कहता है 104 देखो a strong feeling of dislike towards someone or something किसी के परती बहुत ज़्यादा नफरत है या फिर नापसंदगी है उसे क्या कहता है उसे कहते हैं हम antipathy यूज करते हैं antipathy तो वैसी पता है कि antipathy आपका pains नुज करते हैं या Keith Semperty दाना थिका है किसी के परती सिंपथी दिखाना थिका है आप sympathy क्या होता और empathy क्या होता क्योंकि दोनों का मतलब तो वही होता है ठीक है sympathy दिखाना या empathy दिखाना empathy यूज करते हैं जब दूसरे persons की feeling को आप समझ सकते ह। ठिक हैं या कि कैसा empathy मातलब जब दूसरे के साथ हो आपके साथ भी हो तो इस चीज को आप समझ सकते हो sympathy दिखाना मातलब कुछ हुआ है आप बहुले कि अबस बस हो गया असे sympathy देते ना और deputy मातलब वह चीज आपके साथ भी हो पसंद करने वाला 105 नंबर का question आपका है कि आपको बताना है यहां पर क्या चीज यह active passive okay the government is to launch a new affordable housing scheme is to launch a two plus जब two से start होगा ना active है तो आपको जब पैसी बनाओगे तो to be plus v3 firm में वो change होगा ठीक है a new affordable housing scheme okay तो क्या आएगा to be launched is to be launched इस to be launched तो बी ओप्षिन यहां पर राइट होगा यहां पर इस वर रहेगा यहां पर वह जोता है तो वह आता है वर आता तो वर होता है यह चेंज नहीं होगा आपको बस यह चेंज करना to launch नहीं होगा यहां पर to be launch आपको कर देना है पैसी में यह रूल है आपका यादखना है जहां पर आपका two आएगा तो वहां पर change हो जाएगा और two be plus v three form है something that can avoid कुछ ऐसा जिसे हम avoid नहीं कर सकते जिससे छुटकारा ना पाया जा सके inevitable या जिससे टाला ना जा सके यही चीज तो होता है option नमबर ठल ठीक है indelible मता होता है जो खाने युग्य ना हो infallible जो गलती ना करें mistake ना करें invincible जो अज़े है जो इसे करें हराय ना जा सके 107 नमबर का question या पर है इसमें बताना है PQRS तो बताना है पहराजंबल का यह question है the temperature the temperate grasslands of North America are known as the Paris okay they have they से तो start नहीं होगा the people of this region this reason का मता इससे पहले बात करेगा तो यह तो नहीं आएगा इसके बाद it से तो वैसी start नहीं होगा तो option first में हमारा P आएगा ओके अब P देखो इसमें इसमें option number C में तो यहीं आप direct लगा दो 107 का option number 3 तो इस type से कुछ पैरेजंबल ऐसे होते हैं जो आपकी second में हो जाएंगे हैं तो पी एस आर क्यू 108 में क्या करना है error find करना है तो 108 question number हम पढ़ लेते हैं क्या error है तो error यहां पे बताना है हमें कि आप देखो WH के बाद अगर आपका वब वारा इसका मतलब की हो sentence आपका कैसा है interrogative है कि यहां पे last में interrogative sign लगा है नहीं है इसका मतलब आपका where was नहीं होगा यह interrogative है नहीं तो WH world के बाद was कैसे हो जाएगा तो WH world इसको हमें अगर हमें positive में लाना है interrogative से हमें interrogative में नहीं लाना है इसे मतलब सिंपल में affirmative लाना है positive में तो कैसे करेंगे इसे तो where WH plus subject और फिर आप वब लगाओ है ना तो where the temple was यह right होगा है ना where the temple was यानि option number third में was the temple के बाद आएगा 109 में भी error find no improvement section बताना है कि as per the investigating agencies के according बात करें an international drug lord है has been living जो रह रह रहा है मुंबई में since last four years अभी मैंने बुला था कि since use करते हैं point of time के लिए point of time के लिए हम use करते हैं किसका since का और four use करते हैं period of time के लिए period of time के लिए four use करते हैं तो यहां पे since नहीं आएगा since के जगा four आजाएगा लेकिन यहां पे last क्या है ordinal number है लागस्तू last से पहले दा आना चाहिए तो four the last four years तो four the last four years यहनि option number भी आएगा question number 110 यहां पे पूछा हुआ है कि आपका क्या बताना है यहां पे the company has offended me as of इसको बताना है passive में passive में active में अगर has और have plus v3 form जब इसका passive बनाएंगे तो यह change हो जाता है has have been plus v3 में ठीक है has been have been में change हो जाएगा वह यही चीज़ हमने है first वाले में वह जाए तो होगा नहीं second वाले में being लगा दिया तो वैसी गिलत हो गया अब i के साथ d वाला option वैसी नहीं है गा i के साथ has आता है वाता है ना कि has तो d b option राइट हो जाएगा one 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 question number one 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 की बात करें क्या यह question number one mana asked Rohan have you sat in a trolley बस before have you क्या बताना direct indirect यानि have का मतलब present का perfect है तो change हो जाएगा किसमे past के perfect में क्योंकि यह direct indirect है मतलब यहाँ पे head आने चाहिए अब हमें head देखना की head कहाँ पे option number one में head 3rd वाले में कुछ नहीं है head नहीं तो third वाला नहीं आएगा second वाले में head नहीं v2 leaving norm है तो यह भी नहीं आएगा forth वाले में head है नहीं head है तो यह भी नहीं आएगा option number one ही बचाए तो यह से भी हम लगा सकते है अब यहाँ पे देखो have you ,other must second person है second person change हो जाएगा रोहन के according तो he में change होगा तो इसलिए he में head आजाएगा set in a totally भी और before change हो जाएगा किस में earlier में तो यहाँ पर option number one है यहाँ पर options को भी हम देखेंगे ना तो अराम से लगा देगे a person belonging to a foreign country से तो बिलोंग करता है यानि जो विदेष में रहत है उसको हम क्या कहते है alien कहते है alien मतलबleo विदेशी इसका मिदेशी यहां विदेशी alienalım vic yah मून पे रहने वाले को नहीं कहता है alien मतलब जो दूस्रे देश अन कहते है native मतलब जो अपने native place कहता है जहां पर उसका जन्म है उसे कहता है resident जहां पर permanent जहां पर रहता है ठीक है permanent address बोलते है न residential inhabitant निवाश करना जहां निवाश करता है तो बागी तीन कहीं ने कहीं अपने आप में तीनों ही सिनों है native, resident, inhabitant तीनों का meaning same है निवाश करना ठीक है या फिर जहां पर उसका जन्म हुआ है जहां पर रहता है जो इसका पर्मनेंट आप कह सकते हो किसी एक जगे पर रहने वाला तो एलियन हो गया इन तीनों से अलग एलियन मतलब जो विदेश में रहता है रिया हैस ट्राइट टू रिया हैस ट्राइहाल टू स्टील हर ब्रदर्स थंडर तू स्टील हर ब्रदर्स थंडर यह आपका इडियम इडिया में इसका meaning बताना है तो इसका meaning क्या होगा to steal her brother thunder इसका मतलब होता है कि किसी और का नाम लेते वे क्या करना है खुद को एकदम popular करना एक type से दूसरों की परसंसा to win praise, दूसरों की परसंसा पाना है आप कह सकते हो to win praise for oneself by someone at him तो यहाँ पे to win praise to win praise एक type से प्रसंसा प्राप्त करना तो इसके लिए यूज करते है तो यहाँ पे इसका देखें तो यहाँ पे second option get more recognition than her brother for their success यह आप कह सकते हो the recent exodus of migrant workers is the outcome of an inefficiency administration and the insensivity of policy advisor देखो, error find करना है the recent exodus of migrant workers is the outcome of an inefficiency administration okay, inefficiency, यह क्या है, यह noun है लेकिन आगे आप देखो administration, administration भी क्या है? अपने अपने एक noun है क्या दो noun एक साथ आगे? नहीं इस noun को modify करेगा कौन? adjective, तो हमें चाहिए adjective तो हमें बताना पड़ेगा inefficiency को adjective form में तो क्या आजाएगा? इसका adjective form आएगा inefficient, inefficient यहां पर write होना चाहिए था inefficient administration होना चाहिए था तो option number B में गलाता है inefficiency नहीं आएगा, inefficient यहां पर write हो जाएगा next आपका है question number 115 115 है ना? okay, 115 115 में हमें क्या है? question पूरा, यहां पी क्या दिया? okay, यहां से start हो गया question question आपका है, people believed wrongly people believed wrongly that the moon was hot and the sun was cool आचा, यहां पर देखो adverb of manner adverb of manner के according जो आपका manner है ना? believed wrongly क्या यह सही लिखा हुआ है? या आप इसे बोलोगे wrongly believed wrongly believed आपका जो manner है ना? कैसे बता रहा हो? गलात है यह गलात बता रहा है, manner बता रहा है adverb of manner, तो यह हमें वर्फ से पहले यूज करना है यह वर्फ से पहले यूज होता है तो wrongly believed आएगा ना कि believed wrongly होगा तो इसका हो जाएगा wrongly believed, option number D question number 116 यहां पर पूछा है question number 116 question number 116 के अगर बात करें तो 116 आपका क्या कहता है that in that बताना है तो he said to me, I have I have lived in here for most of my life I have, have है present का perfect present का यह लिखा हो है perfect, तो जब इससे change करेंगे तो यह हो जाएगा past का perfect okay, तो हमारा यह पास आना चाहिए था head अब आप ढूंडो कि head कहां पे है head कहां पे ही है first वाले में has है गलत, third वाले में have है गलत अब second या four दोनों में head है अब देखो, जो here है na here that in that में उचेंज हो जाता है किसमें there में, तो दोनों में भी there है तो he told me that he had lived there for most of my my यानि first person change हो जाएगा हमारा subject recording तो यहां पे he ke recording आपका change होगा my, तो my change होगा he ke recording तो किसमें change हो जाएगा, his में तो देखो, बी option ठीक है fourth option में my लिखा है इसलिए आपका गलत हो जाएगा 117, no new content can be developed at this time with much production activities coming to our hub much production activities activities को यहां पे अगर हम देखें activities बोलिंगे कि Я countable है या ना uncountable तो यह है countable activities है आपका countable जब countable है, तो यहां पे much हम use करते हैं किसमें uncountable में तो यहां पे countable है, तो यहां पे much का positive degree use करेंगे तो क्या करेंगे, more with more production activities ठीक है, तो यहां पे much नहीं आएगा 118 की बात करें, question number 118 यहां पर दिया हुआ है कि those men as false to their family should be avoided. तो यहां पर those आप बताओ. क्या those के बाद आपका singular form आएगा? नहीं. यहां तो those mean होता mean. तो ठीक होता. यहां फिर आगे जाके as भी लिखा है. आपको पता है कि आप क्या बोलते हो such as वाला pair होता है एसी गलत होगा? खाली main करोगे तो यहां पर main false तो ऐसी गलत है तो such use करो क्योंकि आगे जाके as लगा होगा होगा है. तो such as वाला pair होता है तो such mean as right हो जाएगा. To pick holes का मत होता है कमिया ढूनना. क्या करना? कमिया ढूनना. कमिया यहां पर question number है तो 120 का यहां पर बताना है PQRS, for example It takes thousands of years It takes, it से start होगा मतलब नहीं होगा That rate of information is much smaller than the rate at which the human consume these minerals Okay, thus, thus से start नहीं होगा sentence Okay, minerals are in non-renewable source S से या तो S आएगा या Q आएगा Okay, S आएगा या क्यों आएगा Q तो यहां पर दिया नहीं है Q तो R तो वैसी नहीं आएगा तो इसके बाद मतलब हमारे पास क्या बचा है? S, तो S आजाएगा S या Q में doubt था Q दिया नहीं है तो S ही आएगा तो option number 20 का राइट होता है तो इस type सापको Opportunity World से यह बना हुआ है इसका आपको बताना है Synonym क्या आप इसका Synonym बनाओगे यह चीज बताना है तो comment में आज का questions आपका है कि Opportun का आपको बताना है क्या Synonym देखते हैं कितने लोगों यहां पर बताते हैं बागी मिलते हैं आपका Class number कौन सा 16 में ठीक है और Reasoning की हर एक Class को औरते भी चलना क्योंकि Reasoning की Class में बहुत ज़्यादा Important है English के तरह ही है तो हर Class में Reasoning के हर एक Class से कुछ ना कुछ आप सीखोगे Important है तो courses का ना D, T, S, B वाले 40 out of 40 English Reasoning 40 out of 40 Hindi 40 out of 40 यह target करना है ठीक है बागी Hindi Class भी आपके कंप्लीर हो जाएगी बागी शुक्रिया, take care, all the best, bye bye कोई कॉमेंट, कोई आपका डाउट है तो कॉमेंट सेक्षन पूछो, नहीं तो टैलिग्राम पे आप पूछ सकते हो